Hey guys, welcome to Target Sarkari Naukri. मैं हूं इरशाद अली। खंड शिक्षा अधिकारी का मॉक टेस्ट नंबर आप एटीन्थ देख रहे हैं, जिसमें डिस्कस करेंगे सामान्य अध्ययन के थर्टी प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। वीडियो को प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए और पहला सवाल देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें एक कथन आपको दिया हुआ है और इस कथन का कारण बताया हुआ है। सबसे पहले आपको कथन ए को चेक करना है, ये सही है या गलत है। उसके बाद आपको इसके कारण को भी चेक करना है, क्या ये कारण इसको सही एक्सप्लेन कर पा रहा है कि नहीं कथन को। दोनों को आप चेक कीजिए सही है या गलत है, उसके बेसिस पर आपको नीचे इसके आंसर्स गिवन हैं। तब एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो पहला हम स्टेटमेंट यानी कथन चेक करेंगे। स्टेटमेंट ए कह रहा है कि भारत की जनगणना हर दस वर्ष पर की जाती है। साल अठारह सौ इक्यासी से भारत की जनगणना हर दस साल के अंतराल पर ही की जा रही है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो स्टेटमेंट ए बिल्कुल ठीक है। अगर हम इसका रीज़न देखें, इसका कारण क्या बताया हुआ है इस स्टेटमेंट का, कि 10 वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रहती है। क्या ऐसा हो सकता है कि 10 वर्ष के गैप में किसी देश की जनसंख्या ना बढ़े? ऐसा तो नहीं हो सकता। भारत की जनसंख्या अगर आप देखें तो 2011 में आखिरी बार जो 15वीं जनगणना हुई थी उसमें भारत की जनसंख्या 121 करोड़ थी। अभी अगर आप जनसंख्या देखें 2020 में तो ये जनसंख्या 130 करोड़ के पार पहुंच चुकी है। तो इसका मतलब ये गलत है, यानी अपरिवर्तित नहीं है, बढ़ती है, वृद्धि होती रहती है। ठीक है, तो ये कारण इसका गलत है। स्टेटमेंट सही है, कारण गलत है। इसका आंसर हो जाएगा आपका, ये देखिए ए सही है किंतु आर गलत है, तो ये इसका आंसर सी हो गया। अग, अगर इसमें से एक क्वेश्चन और बन सकता है कि भारत में जनगणना किसके शासनकाल में शुरू हुई थी? साल 1872 था वो, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में शुरू हुई थी, लॉर्ड मेयो। और 1881 से भारत में हर 10 साल के गैप में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल से 1881 से जो है हर 10 साल के गैप पर ये सेंसस की जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगर युग्म में से किस में प्रदर्शित हुई? आपको ये बताना है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले शहर कौन से हैं या युग्म या पेयर कौन सा है इसमें। अगर आप बात करो तो मुंबई और दिल्ली, मुंबई और दिल्ली नगरीय युग्म ऐसा है जिसमें सर्वाधिक पॉपुलेशन है 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग। अगर आपसे पूछे सिंपल अलग, तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इन चारों में किसकी है? मुंबई में, दिल्ली में, कोलकाता, बेंगलुरु में। तो सबसे ज़्यादा मुंबई है इन चारों में, इन चार महानगरों में। उसके बाद आती है आपकी दिल्ली, उसके बाद आती है कोलकाता, उसके बाद आती है बेंगलुरु। नेक्स्ट चलेंगे, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? यूपी का लिटरेसी रेट आपको बताना है कि कितना है इसका यूपी का।
देखिए तो उत्तर प्रदेश की जनगणना के अकॉर्डिंग या फिर आप कहेंगे भारत की जनगणना के अकॉर्डिंग यूपी का लिटरेसी रेट है 67.68, या ऑप्शन में आपको ये भी मिल जाएगा 67.7, ये भी ऑप्शन, ऑप्शन ठीक रहेगा और ये भी ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अगर आपसे पूछे उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता दर, फीमेल लिटरेसी रेट और मेल लिटरेसी रेट अलग-अलग यूपी का अगर पूछे, यूपी की बात कर रहे हैं हम, तो इसमें अगर आप बता रहे हैं कि इसकी महिला साक्षरता दर वो है 57.2%, 57.2% और पुरुष, पुरुष साक्षरता दर है, मेल लिटरेसी रेट है 77.3%। दोनों डेटा याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है, आ सकते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित आंकड़ों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर लक्षण है और यहाँ पर इनकी वैल्यूज दी हैं। तो इसमें आपको ए में दे रखा है देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का प्रतिशत सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। बिल्कुल, तो ये बिल्कुल सही है, यानी ऑलरेडी ये मैच्ड है। तो ये क्या है, देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन 20 करोड़ है और इक्कीस कर, एक सौ इक्कीस करोड़ पूरे भारत की है। तो ये पॉपुलेशन इस पॉपुलेशन का कितनी है, 16.51% है। प्रति वर्ग किलोमीटर घनत्व, यानी उत्तर प्रदेश का घनत्व पूछ रहा है, उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन डेंसिटी, यानी एक वन, वन, वन किलोमीटर, वन वर्ग किलोमीटर स्क्वायर में कितने लोग रहते हैं यूपी के अंदर, आठ सौ उनतीस रहते हैं, ये भी मैच्ड है। उत्तर प्रदेश में 2011 से 2001 से 2011 के दशक में जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई है, 20.23% हुई है, ये भी मैच्ड है। अगर आप लास्ट देखेंगे तो ये कितना है, महिला साक्षरता दर उत्तर प्रदेश की फीमेल लिटरेसी रेट कितना है, सत्तावन पॉइंट वन एट। तो यहाँ से आपके यूपी सेंसस के कितने क्वेश्चंस तैयार हुए, 4 से 5। तो ये सारे के सारे ऑलरेडी मैच्ड हैं, इनका सामने वाला डेटा आपको ये अब याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श वाक्य उपयोग किया गया था? इसमें बताना है 2011 की सेंसस जो हुई थी उसमें थीम क्या था। 2011 की सेंसस का थीम आपको बताना है और इस थीम को आप जानते हैं अवर सेंसस अवर फ्यूचर, हमारी जनगणना हमारा, ये देखिए our, our census our future, ये रहेगा ऑप्शन डी इसका सही है, our census our future. Next question देखें, हमारी जनगणना हमारा भविष्य। निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपात की घोषणा का आधार नहीं हो सकता है? तो देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है। तो ये देखिए इसमें जो भारत में आपातकाल यानी इमरजेंसी लगाई जाती है, इमरजेंसी लगाने के लिए भारत में बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, किस आधार पर आप इमरजेंसी घोषित करेंगे भारत के राष्ट्रपति देश में, सवाल आपसे ये है।
जब देश में इमरजेंसी की घोषणा की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा तो संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन यूज़ किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत क्या होता है? युद्ध के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर ही आपातकाल की घोषणा करने का जो है प्रावधान है। आंतरिक अशांति का आधार नहीं हो सकता है। तो ये आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, इसका सही आंसर है बिल्कुल। आर्टिकल तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल लिखा हुआ है, आर्टिकल तीन सौ छप्पन में लिखा हुआ है क्या? राष्ट्रपति शासन यानी प्रेसिडेंट रूल, और आर्टिकल 360 में लिखा हुआ है, ये सारे आर्टिकल्स हैं, ये आर्टिकल 360 में है वित्तीय आपातकाल, ठीक है, फाइनेंशियल इमरजेंसी। भारत में आज तक जो है फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगी है। राष्ट्रपति शासन देश के कई राज्यों में अलग-अलग कई बार लग चुका है, और देश में अगर नेशनल इमरजेंसी यानी राष्ट्रीय आपातकाल जो तीन सौ बावन के अंतर्गत लगाया जाता है वो तीन बार लग चुका है। ये क्वेश्चन भी बन चुके हैं आपके एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारतीय संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट यहाँ दिया हुआ है आपके सामने, पहला स्टेटमेंट इसमें दिया हुआ है आपके लिए, संघ मंत्रिपरिषद जो है, संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा। दूसरा स्टेटमेंट है, संघ के मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे। अगर आप बात करें आर्टिकल 75 की, आर्टिकल 75 का क्लॉज 2 में कहा गया है कि संघ के मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर पद धारण करेंगे, ना कि प्रधानमंत्री के। तो ये वाला स्टेटमेंट तो आपका गलत हो जाता है। और पहले को वेरीफाई अगर करें तो ये आर्टिकल 75 में ही लिखा हुआ है, ये भी ये क्लॉज थर्ड में है, संघ जो है मंत्रिपरिषद, संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, ये सही है। तो इसमें केवल एक ही सही है, दूसरा गलत है। अगला सवाल देखें, यहाँ लिस्ट वन और लिस्ट टू आपके सामने दिया हुआ है। लिस्ट वन में इसमें आपको शेड्यूल दिए हुए हैं। भारत के संविधान में बारह अनुसूचियां हैं और बारह अनुसूचियों में चार अनुसूची लेफ्ट साइड में और इनके विषय सामने दिए हुए हैं। तो सातवीं अनुसूची किस बारे में बात करती है? सातवीं अनुसूची आपको मालूम है, ये ये विधायी शक्तियों के बारे में बात करती है। विधायी शक्ति किसकी? केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का बंटवारा अनुसूची सात में किया गया है। इसके अंतर्गत तीन सूचियां बनाई गई हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में वे विषय आते हैं जिसमें केंद्र सरकार या पार्लियामेंट कानून बना सकती है। जिस राज्य सूची में सिर्फ केंद्र, राज्य सूची में केवल राज्य सरकार ही उन विषयों पर कानून बना सकती है। समवर्ती सूची में राज्य चाहे केंद्र सरकार चाहे, दोनों में से कोई भी कानून बना सकता है। तो ये विधायी शक्तियों का वितरण किया गया है सातवीं अनुसूची में, तो ये आपका मैच्ड है। आठवीं अनुसूची में क्या लिखा गया है? आठवीं अनुसूची में इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। याद रखिएगा 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया था। शुरुआत में जो भाषाएं थी संविधान में वो 14 भाषाएं हुआ करती थी, आठ भाषाएं बाद में ऐड हुई हैं। और लेटेस्ट भाषाएं जो ऐड हुई हैं 2004 में हैं, कौन-कौन सी हैं? मैथिली, संथाली, डोगरो, सॉरी डोगरी और बोडो, ये आठवीं अनुसूची में शामिल हुई हैं। और अगला देखिए, नवी अनुसूची, नवी अनुसूची में क्या बताया हुआ है? कुछ अधिनियम का विधि मान्यकरण, ये भी ऑलरेडी मैच है यहाँ पर। इसमें जो संविधान में बा, बावनवा संशोधन अधिनियम हुआ था, आया था, बावनवा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के द्वारा ये नौवीं अनुसूची ऐड, सॉरी एक सेकेंड, एक सेकेंड, देखिए नौवीं अनुसूची जो ऐड की गई थी वो नौवीं अनुसूची उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई थी। ये संविधान का पहला ही संशोधन था। तो संविधान के पहले प्रथम संशोधन के अनुसार जो है नौवीं अनुसूची ऐड की गई थी। शुरुआत में आठ अनुसूचियां हुआ करती थी भारत के संविधान में। तो इसमें जो है राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है। तो इसमें कुछ अधिनियम का विधि मान्यकरण है, ये भी मैच्ड है। दसवीं अनुसूची में क्या है, जो जैसे मान लीजिए दो पार्टी हैं, अलग-अलग पार्टी हैं जो आ, आ, इलेक्शन में जो है क्या कहती हैं, एक तरीके से अपने अपने कैंडिडेट्स को खड़ी करती हैं, अपने अपने सदस्यों को खड़े करती हैं। तो क्या होता है, एक पार्टी का नेता दूसरी पार्टी में जो है, एक दल का नेता दूसरे दल में क्या कर लेता था, आ, एक तरीके से दल को अपने बदल लेता था। उसी पर रोक लगाने के लिए एक दल बदल कानून लाया गया जो कि दसवीं अनुसूची के तहत ऐड किया गया था। बावनवें संशोधन अधिनियम के द्वारा दल बदल से संबंधित है ये दसवीं अनुसूची। तो ये सारे के सारे ऑलरेडी मैच्ड हैं, ये सारे इसलिए सामने लिखे हैं ताकि आपको याद रहे, ठीक है। एग्जाम में ये शफलिंग करके देगा कि ये नंबर बदल देगा आपको, ठीक है। अभी ये सारे ऑलरेडी मैच्ड है, सामने लिखे हुए हैं आपके। अगला सवाल देखें, चलिए अगला सवाल फिर से मैचिंग का है आपके लिए। निम्न में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सुमेलित नहीं है? न, अगर यहाँ पर बात की गई, इधर भाग हैं सारे और इन्हें भागों के विषय हैं। संविधान में, मूल संविधान में बाईस भाग थे और इसमें भाग नौ बात करता है पंचायत के बारे में और भाग नौ का क्या बात करता है म्यूनसिपलिटीज या फिर नगर पालिकाओं के बारे में। भाग नौ का बात करता है सहकारी समितियों के बारे में। तो ये सारे ऑलरेडी मैच्ड हैं। अगर आप बात करें अधिकरण, अधिकरण ये मैच नहीं है तो इसमें आंसर हो जाएगा सुमेलित नहीं है। भाग दस में एक्चुअली बताया क्या गया है, तो इसमें अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित है कौन, भाग दस। तो ये तीनों मैच्ड हैं ऑलरेडी। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, नाबार्ड के संबंध में, नाबार्ड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये। हाँ, तो नाबार्ड के संबंध में आपको इन कथनों पर विचार करना है। सबसे पहले तो नाबार्ड की आपसे फुल फॉर्म ही पूछ लेता है, तो यहाँ पर आप नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या रहेगी, national bank, national bank for agriculture and rural development, national bank for agriculture and rural development. इसकी स्थापना वर्ष भी आपसे पूछता है, याद रखिएगा बारह जुलाई, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी को स्थापित किया गया था नाबार्ड को। और इसको हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड। इसके द्वारा क्या होता है, ये किस आ, किस फील्ड में काम करता है, ये डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के लिए भी काम करता है। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, ये केवल कृषि की साख के लिए सुविधा उत्पा-, जो है सुविधाएं प्रदान करता है। तो ये कृषि के कृषि क्षेत्र के साथ साथ ये जो है स्मॉल इंडस्ट्रीज़, कॉटेज इंडस्ट्रीज़ वगैरह जो होती हैं उन उनके विकास के लिए भी कार्य करता है। तो स्टेटमेंट दो तो गलत हो जाएगा। और अगर आप बात करें नाबार्ड संसद के अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ बयासी में स्थापित हुआ था, ये बिल्कुल सही है आपका, तो एक स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम विकास अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो ये देखिए इसका आंसर हो जाएगा दो अक्टूबर दो अक्टूबर दो हज़ार छः, दो अक्टूबर दो हज़ार छः को ये आंसर हो जाएगा इसका बी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सेबी, सेबी की भी फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछ लेता है। सेबी अधिनियम कब पारित हुआ था? बारह अप्रैल, बारह अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में हुआ था ये। एंड इसका आंसर हो जाएगा सी, इसको भी याद रखेंगे। तो सेबी का फुल फॉर्म भी आपसे पूछ लेता है, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा the securities, the securities and the exchange board of India. ठीक है, तो ये बारह अप्रैल, बारह अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में इसको स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग है? तो ट्रांजिस्टर जो होते हैं उसमें हम सेमीकंडक्टर्स इस्तेमाल करते हैं, और सेमीकंडक्टर कौन-कौन से हमारे पास में? जर्मेनियम और सिलिकॉन होते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार अब कह सकते हैं हम इस तरह से यहाँ पर देखिए ऑप्शंस में अगर आप देखें तो जो जर्मेनियम है, जर्मेनियम क्या होता है? ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला देखें, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए, स्टेटमेंट ए में दिया हुआ है, हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। हल्के रंगीन कपड़े हम गर्मियों में क्यों पहनते हैं? इसमें बोला हुआ है क्यों पहनते हैं, उसका रीज़न नीचे दिया हुआ है। हल्के रंगीन कपड़े गर्मी में वरीयता दी जाती है, यानी आप ज़्यादातर जो पहनते हैं गर्मियों में वो हल्के रंगीन कपड़े पहनते हैं। स्टेटमेंट पहले आप चेक करो कि ठीक है या नहीं है, तो ये बिल्कुल ठीक है। हल्के रंगीन कपड़े ही जो है गर्मी में प्रायोरिटी हम देते हैं, उनको ही पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? क्योंकि हल्के रंग जो है ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं, जो हीट आती है, जो गर्मी लगती है, उसको कम एब्जॉर्ब करते हैं जो हल्के रंग के कपड़े होते हैं। तो ये दोनों ही ठीक हैं, स्टेटमेंट भी और आ, इसका कारण भी ठीक है। तो एक और इसका जो ये हल्के उस हल्के रंग जो ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं, ये इसको सही एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? तो ये लाल फास्फोरस होता है जिसका निर्माण दिया सलाई में किया जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, करनाल बंट, करनाल बंट ये रोग जो है किसका है बताना है। तो ये गेहूं, जो गेहूं की क्वालिटी होती है, गेहूं को क्वालिटी, गेहूं की जो गुणवत्ता है उसको प्रभावित करने वाला एक फफूंद यानी एक फंगस रोग है, ये फंगल डिजीज़ है। ठीक है, क्या है? करनाल बंट। तो ये गेहूं की फसल का एक रोग है और इस पर एक क्वेश्चन और बनता है कि गेहूं का कुष्ठ रोग किसे कहा जाता है? तो गेहूं का कुष्ठ रोग करनाल बंट रोग को ही कहा जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, मच्छरों के बारे में कुछ स्टेटमेंट आपको दिए हैं और इन पर आपको विचार करके सही आंसर बताना है। पहला स्टेटमेंट है, केवल नर, जो नर मच्छर होते हैं वो रक्त चूसते हैं, केवल मादा रक्त चूसती है, या मादा पौधों का रस चूसती है, या मादा की अपेक्षा नर के डैने बड़े होते हैं। तो आपको देखिए पांच स्टेटमेंट हैं, ये अच्छा खासा क्वेश्चन है। और ये आपका जो क्वेश्चन जितने भी पढ़ रहे थे, ये आर ओ ए आर ओ का जो पेपर आपका 2016 में हुआ है, ये उसके क्वेश्चन है सारे के सारे। आप देख रहे हैं क्वेश्चन का लेवल काफ़ी ठीक है यहाँ। तो नर की अपेक्षा जो मादा होती हैं, नर की अपेक्षा मादा मच्छर जो होते हैं उनके डैने बड़े होते हैं और केवल मादा मच्छर ही रक्त चूसती है, जबकि नर मच्छर अपना जो पोषण है वो फल फूल जो होते हैं इनका रस पी करके एक तरीके से आ, करते हैं अपना जो भरण पोषण होते हैं। तो इसमें जो है आ, कथन दो और कथन आपको जो पांचवा है ये ठीक है, कथन दो और कथन पाँच, ये वाला और ये वाला। नर की अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं, केवल मादा ही रक्त चूसती हैं। तो ये आंसर इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला सवाल देखें, निम्नलिखित में से किसका जन्म आगरा में हुआ था? इनमें से बताना है किसका जन्म आगरा में हुआ था। देखिए इसका आंसर हो जाएगा, सॉरी पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से किसका जन्म आगरा में हुआ था? तो जो मिर्ज़ा गालिब थे, उर्दू के महान शायर मिर्ज़ा गालिब, इनका जन्म हुआ था साल सत्रह सौ सत्तानवे, साल सत्रह सौ सत्तानवे आगरा में हुआ था। ठीक है, आगरा में हुआ था मिर्ज़ा गालिब, गालिब का जन्म और उनकी मृत्यु हुई थी दिल्ली में। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से किस नगर में राजकीय ललित अकादमी उत्तर प्रदेश स्थापित की गई है? तो ये लखनऊ है, लखनऊ है। और इसका अगर आपको डेट एस्टैब्लिशमेंट डेट आपसे पूछ ले तो वो है उन्नीस सौ, ईयर है अगर आपसे पूछे तो आठ फरवरी उन्नीस सौ बासठ में लखनऊ में राजकीय ललित कला अकादमी की स्थापना की गई थी। ए ऑप्शन ठीक है इसका। अगला देखें, इसमें से आपको सुमेलित बताना है कि कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है। तो देखिए लखीमपुर खीरी, तो उत्तर प्रदेश में जो नक्काशीदार काष्ठ शिल्प होती है उसके लिए मैनपुरी, सहारनपुर, बिजनौर, बुलंदशहर, मिर्ज़ापुर आदि हैं। ठीक है, तो इसमें ये वाला नहीं है मैच्ड, लखीमपुर खीरी नहीं है। खुर्जा की अगर आप बात करो तो खुर्जा मृत्तिका शिल्प ये पोट्री के लिए बहुत फेमस है। मेरठ में खेलकूद का स्पोर्ट्स का सामान बनता है और जलेसर में जो है ढलवी घंटियाँ बनती हैं। बाकी सारे मैच्ड हैं। अगला क्वेश्चन फिर से मैचिंग का ही है, आपको इधर जिला है और इधर कौन कौन से प्रोडक्शन होते हैं वो हैं। अलीगढ़ में जानते हैं आप, ताला नगरी कहते हैं अलीगढ़ को, तालों का निर्माण बहुत बड़े लेवल पे होता है। फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए फेमस है यहाँ, और मुरादाबाद जानते हैं आप पीतल के बर्तनों के लिए फेमस है, ब्रास सिटी ऑफ इंडिया इसको कहते हैं। टांडे की अगर आप बात करें, टांडा विद्युत करघा के उत्पाद के लिए ये क्या है, फेमस है। तो ये सारे के सारे ऑलरेडी मैच्ड करके रखे हुए हैं आपके सामने। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगला देखिए, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस मंडल में प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया था? तो इलाहाबाद मंडल के चाका विकास खंड में खोला गया था ये। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्न में से किसका उल्लेख मिलता है? तो समुद्रगुप्त का जो कवि हुआ करता था हरिसेन, उसके दरबारी में, दरबार में जो है हरिसेन के द्वारा रचित है ये प्रयाग प्रशस्ति, और इस पर जो है जहांगीर का एक लेख लिखा हुआ है, ऑप्शन ए जहांगीर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था? यानी जब बुद्धिज्म चल रहा था तो उसमें सबसे लास्ट कौन था जो बुद्धिज्म में कन्वर्ट हुआ था? तो बौद्ध, बुद्ध, गौतम बुद्ध द्वारा बौद्ध धर्म में रूपांतरित आखिरी व्यक्ति जो था वो कौन था? वो सुबुद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शासकों में से किसे एका ब्राह्मण, किसके लिए एका ब्राह्मण प्रयुक्त किया गया है? तो ये है गौतमी पुत्र शातकर्णी के लिए एका ब्राह्मण या अद्वितीय ब्राह्मण, ब्राह्मण इसको कहा गया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहेबे, सॉरी, साहबे आलम बहादुर, साहबे आलम बहादुर का खिताब दिया था? चलिए, तो ये कौन था? बख्त खान। आंसर सी हुआ इसका, बख्त खान। 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष निम्न में से कौन था? यह ये क्वेश्चन हम कल भी कर चुके हैं, विट्ठल भाई पटेल। अगला देखें, निम्नलिखित में से किस जिले में मार मृदा पाई जाती है? तो ये मार मृदा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मार मृदा एक्चुअली जो काली मिट्टी होती है, काली मिट्टी के दो टाइप होते हैं, एक तो कावड़ मृदा, कावड़, कावड़ सॉइल कहते हैं इसको, एक मार सॉइल होती है। तो मार सॉइल जो है गेहूं के लिए और कपास के लिए उपयोगी होती है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? झांसी। जो सॉइल ऑफ इंडिया है, आ, आज या कल में इसको डिस्कस करेंगे सॉइल ऑफ इंडिया को। अगर टाइम रहेगा शाम को सात बजे तक वीडियो आ जाएगा आपका सॉइल ऑफ इंडिया पे, भारत की मिट्टियों को डिस्कस करेंगे आज हम। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार निम्न में से कौन सा वन जो है संवर्ग नहीं है? कौन सा वन का संवर्ग नहीं है इसमें? तो उन्नीस सौ बावन की राष्ट्रीय वन नीति जो थी उसके अनुसार चार वनों को चार रूप में वर्गीकृत किया गया था। एक तो संरक्षित वन है, दूसरे राष्ट्रीय वन है, तीसरे ग्राम वन है और वृक्ष भूमि है। जो राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है, वो इसका हिस्सा नहीं होते हैं। तो ए ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखें, निम्न में से ये हो चुका है ऑलरेडी। अगला देखिए, और इस क्वेश्चन को देखिए, लास्ट क्वेश्चन I think ये, ऊर्जा के उत्पादन में निम्नलिखित साधनों पर आपको जो है विचार करना है कि भारत में जो ऊर्जा का प्रोडक्शन है किससे ज़्यादा होता है, किससे कम होता है। ठीक है, तो भारत में जो ऊर्जा का उत्पादन है उसमें सबसे ज़्यादा अगर आप बात करो तो होता है तापीय ऊर्जा, यानी कोयले से होता है, कोयला वाला ऑप्शन में है ही नहीं तो उसको हटा दो भी। उसके बाद नंबर दो पे आता है जल, तो यहाँ नंबर फर्स्ट पे जल हो जाएगा, ठीक है, जल यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। उसके बाद में प्राकृतिक गैस है, उसके बाद में न्यूक्लियर गैस है, उसके बाद ये डीजल है, ठीक है। तो इसको आप चुन सकते हैं आप अपने आराम से, अपने हिसाब से। तो ये इस मॉक टेस्ट में हम इतने ही क्वेश्चंस रहने देंगे। तो आज सॉइल ऑफ इंडिया वाले लेक्चर का आप इंतज़ार करिएगा। और कल को, कोई भी वीडियो आपका नहीं आ पाया था, तो ज़्यादा ही कुछ अगर प्रॉब्लम रहती है तो वीडियो नहीं आता, वरना तो आपका आएगा। तो हम कल से शुरुआत करेंगे जो आपकी प्रॉपर क्लास थी बायो की। देखिए मैथमेटिक्स को हम चला तो रहे हैं मैथमेटिक्स में, लेकिन आप लोग देखते नहीं हैं, फिर जो है मन करता है कि ना ही बनाया जाए उस कोर्स को, फिर आगे नहीं चलाया जाए, क्योंकि इंटरेस्ट के ऊपर बेस्ड होती हैं सारी की सारी चीज़ें। उनको बनाने से कोई फ़ायदा नहीं जब लोग आप उनको देखोगे ही नहीं, मेरे फ़ायदे के लिए तो है नहीं वो, ठीक है। तो शुरुआत में जब कोई नया कोर्स लॉन्च होता है, अभी इकोनॉमिक्स के लिए इतने सारे लोग बोल रहे हैं इकोनॉमिक्स पढ़ाइए, इकोनॉमिक्स पढ़ाइए, है ना। इकोनॉमिक्स में क्वेश्चंस नहीं आते हैं ज़्यादा, उसके सिर्फ आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इकोनॉमिक्स के एक या दो क्वेश्चन आता है, उसको हम लास्ट में करेंगे, पहले इनको कंप्लीट करेंगे ज्योग्राफी को और बायोलॉजी को, ठीक है। ज्योग्राफी, बायोलॉजी, हिस्ट्री एंड आपकी पॉलिटी, इन पांच मेजर सब्जेक्ट से ही जो है आपका पूरा पेपर लगभग बन जाता है, ठीक है। पहले इनको कंप्लीट कर लेते हैं, बचेगा तो आपको इकोनॉमिक्स भी करवा दिया जाएगा। चलिए, thank you so much. Video को लाइक कर दीजिएगा अगर याद नहीं है तो।